Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, कोटी, गर्ल्स स्वेटर, गर्ल्स टॉप, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, Cap आदि में बन के देखिए बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आया है। ये देखिए, ये हमारे पैटर्न का फ्रंट साइड है और ये देखिए ये हमारे पैटर्न का बैक साइड है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने इलेवेंथ के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब नेक्स्ट हमारा ग्यारह फंदों में पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं, धागा पीछे करेंगे, नौ फंदे सीधे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये देखिए पहला फंदा छोड़ के इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस बार बार रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, नौ फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, नौ फंदे सीधे, फिर दो फंदे उल्टे, नौ फंदे सीधे और लास्ट में हमने दो फंदे उल्टे बुन लेने, एक दो, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक दो, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन। अब नेक्स्ट हमने छह फंदे डबल रोल करके बुन लेने। तो देखिए एक दो तीन, हर एक फंदे को हम ऐसे डबल रोल करके बुनेंगे, चार, पाँच, छः। ये देखिए छः फंदे हमने डबल रोल करके बुने। देखिए स्टार्टिंग का फंदा छोड़ के देखिए दो फंदे सीधे बुने, तीन फंदे उल्टे बुने, छः फंदे हमने डबल रोल करके बुने। यही ग्यारह फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करते जाना है और लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे आ जाएंगे, लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे, एक दो, दो फंदे उल्टे आ गए, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए नेक्स्ट हमने छह फंदे सिंगल करने, एक दो तीन चार पाँच छः। ये देखिए ये छह फंदे हमने सिंगल कर दिए। अब देखिए जो ये पीछे के तीन फंदे हैं इनको ऐसे उठाएंगे लेफ्ट नीडल में और आगे के तीन फंदों के ऊपर से ऐसे आगे लाएंगे, उतार लेंगे। देखिए इस तरीके से, ये इस तरीके से हमने इन छह फंदों को ट्विस्ट कर दिया। अब देखिए राइट नीडल वाले फंदे भी हम लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर देंगे। अब देखिए इन छह फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। ये देखिए ये छह फंदों को हमने इस तरीके से ट्विस्ट करके बुन दिया। फिर नेक्स्ट हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड, लास्ट के दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। बैक साइड से देखिए फोर्थ रो। अब फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने छह फंदे डबल रोल करके बुन लेने। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच और छः, छः फंदे हमने डबल रोल करके बुने। अब नेक्स्ट तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन।
लास्ट में हमारे दो फंदे सीधे आएंगे और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। ये देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो, फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, तीन फंदे सीधे। अब नेक्स्ट हमने छह फंदों को सिंगल करना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः। अब इन छह फंदों को हम देखिए लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर देंगे। ये देखिए अब आगे के तीन फंदे छोड़ के पीछे के तीन फंदे पहले बुनेंगे। तो देखिए जो चौथे नंबर का फंदा है इसको हम पहले बुनेंगे, ये देखिए इस तरीके से, और आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के ऐसे स्लिप कर देंगे। फिर देखिए अब जो ये नेक्स्ट फंदा है आगे के तीन फंदे छोड़ के देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको बुनेंगे, ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को सीधा बुनेंगे। फिर इस फंदे को आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के इस तरीके से स्लिप कर देंगे। फिर नेक्स्ट देखिए आगे के तीन फंदे छोड़ के देखिए जो नेक्स्ट फंदा है इसको बुनेंगे, सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और इस फंदे को बुन लेंगे इस तरीके से। अब देखिए इस फंदे को आगे के तीन फंदों के ऊपर से उतार के स्लिप कर देंगे। ये देखिए अब नेक्स्ट तीन फंदे एक एक करके सीधा बुन लेंगे। तो देखिए इस तरीके से ये हमारे छह फंदे ट्विस्ट हो गए और इनको हमने एक एक करके सीधा भी बुन दिया। तो देखिए इस तरीके से ये हमारा पैटर्न आ जाएगा। धागा अपनी साइड करेंगे, लास्ट में दो फंदे उल्टे आ जाएंगे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए बैक साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, ये दो फंदे सीधे आ गए, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट देखिए एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे। अब नेक्स्ट हमने छह फंदों को डबल रोल करके बुनना है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं ग्यारह फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। देखिए बैक साइड से जो हमारी ये सिक्स रो आ रही है, इसमें हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा है। बैक साइड से सिक्स रो को हम सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। सिक्स रो में हमारा पैटर्न रिपीट हो रहा था। सिक्स रो को हमने पैटर्न की सेकंड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट किया। अब फ्रंट साइड से देखिए जो हमारी सेवन्थ रो आएगी उसको हम पैटर्न की थर्ड रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। अब हमने अपने पैटर्न को ऐसे ही रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.